नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की कोविल M टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, कोविल M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और कोविल M टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते है और यह भी डिसकस करेंगे की कोविल M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, कोविल M टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, कोविल M टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन लिवोसेट्रिजीन 5MG और मॉन्टेलुकास् मॉन्टेलुकास्ट अस्थमा की वज़र से होने वाले लक्षणों जैसे सांस फूलना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय CT जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंतरन करने वर रोकने में मदद करती है, कोविल M टैबलेट का उप्योग अस्थमा होने प सर्दी जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षणों को ठीक करने के लिए कोविल M टैबलेट का उप्योग किया जाता है, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आमखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजली होना, छीन आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए कोविल M टैबलेट का उप्योग किया जाता है, डॉक्तर क्रोनिक अर्थिकेरिया होने पर यानी तवचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर, तवचा पर एलर्जी होने पर और तवचा पर रैशेस होने प डॉक्तर कोविल M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में कोविल M टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में कोविल M टैबलेट की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान वर सुस्ती होना, नीन अधिक आना, नाक से खून आना, गले में खराश होना और उल्ती आने का मन होना आदी साइड इफेक्स कोविल M टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की कोविल M टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। कोविल M टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तौर पर डॉक्तर बारा साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को कोविल M टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं. कोविल M टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं. इसलिए आपको कोविल M टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. दोस्तों अगर आपको वी अधानिया रखनी चाहिए. कोविल M टैबलेट के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए. वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में कोविल M टैबलेट को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है. लेकिन यदि किसी व्यक्ति को कोविल M टैबलेट को लेने के बाद नींद अधिक आती है तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशक्ता होती है अभी इसके बारे में परियाप्ट देटा अवेलेबल नहीं है कि कोवेल M टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं को लुकसान पहुँचाती है या नहीं इसलिए ज्यादा तर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं को कोवेल M टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं और स्तनपान करा रही महिलाओं में कोवेल M टैबलेट मा के दूद के जरिये बच्च अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कोविल M टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं